फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बिना चाशनी के बनने वाले बेसन के एक बहुत ही स्वादिष्ट लड्डुओं की रेसिपी लेकर आई हूँ। यकीन मानिए, अगर आपने ये besan ke laddu एक बार इस तरह से बनाकर खा लिए ना तो आप कभी भी ये जो बाहर से ladoo नहीं लेकर आओगे, हमेशा इसको घर पर बनाकर ही खाना पसंद करोगे। तो चलिए फिर इन लड्डुओं को बनाना शुरू करते हैं। इन्हें बनाने के लिए आपने ना शुरू में ये जो नाप के लिए कोई भी कप या कटोरी ज़रूर सेट करना है, सारा नाप उसी से लेना है। तो ये हमने इसके लिए है जो डेढ़ कप लेना है बेसन। बेसन आप इसके लिए कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास घर पर है ना, आप वही बेसन इन लड्डुओं को बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हमने इसके साथ ही इसमें ना एक चम्मच डाल देना रवा यानी सूजी का। बस थोड़ी सी बिल्कुल छो, छोटे चम्मच से मैंने इसका नाप लिया, थोड़ी सी हम इसमें रवा डालेंगे जिससे इसमें एक बहुत ही दानेदार टेक्सचर आ जाएगा। और इसके बाद ना हमने बेसन को है जो गैस के लो फ्लेम पे है आठ से दस मिनट के लिए पहले ड्राई रोस्ट करना है। इसमें हमने घी वगैरह अभी कुछ भी ऐड नहीं करना, कोशिश करेंगे इसको कम से कम घी बनाने की। तो शुरू में हम हमने ना इसको है जो आठ से दस मिनट के लिए ऐसे ही ड्राई रोस्ट करना है। जैसे जैसे आप इसको भूनते जाओगे धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज होता जाएगा और बेसन से बहुत ही प्यारी सी है जो खुशबू भी आनी शुरू हो जाएगी। तो अभी ये देखिए बेसन को मैं जैसे जैसे रोस्ट करती जा रही हूँ ना धीरे धीरे इसका कलर है जो वो चेंज होना शुरू हो गया। और अभी मुझे बेसन को भूनते हुए आठ से दस मिनट के करीब होने वाले हैं और ये देखिए बेसन का कलर पहले से काफ़ी चेंज हो चुका है, बहुत ही प्यारी सी इसमें ऐसे जो खुशबू आने लगी है। तो जब आप इसको आठ से दस मिनट के लिए रोस्ट कर लोगे फिर हम इसमें डालेंगे देसी घी। तो ये आधा कप से भी कम मैंने इसमें घी डाला है और घी को ना मैंने पहले मेल्ट कर लिया था। तो अभी आपने बस इसमें इतना कि घी डालना है, अगर हमें बाद में मिक्सचर सूखा लगेगा ना तो ladoo बनाते टाइम हम इसमें और घी डाल लेंगे, लेकिन इस टाइम पे आपने इसमें इतना घी डालना। और घी डालने के बाद हम इसको है जो बेसन को ना घी में अच्छी तरह से मिला देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको और भून लेंगे। बेसन को ना शुरू से लेकर लास्ट तक रोस्ट करने में जो 12 से 15 मिनट के करीब लग जाते हैं। तो अभी ये देखिए घी डालने के बाद मैंने इसको दो से तीन मिनट के लिए और भून लिया और कलर देखिए कितना प्यारा और खिलकर आ चुका है। और इसी के साथ एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ बादाम का पाउडर। बादाम को मैंने पीस कर रखा हुआ है और थोड़ी सी डाल रही हूँ इसमें हरी इलायची का पाउडर। अगर आप चाहें तो बादाम को ना बारीक कट करके वो भी इसमें डाल सकते हैं। और अभी हम एक मिनट के लिए इसको और भून लेंगे। और बेसन है जो अब देखिए पूरी तरह से जो रोस्ट हो चुका है, कच्चापन इसमें बिल्कुल भी नहीं है और बहुत ही प्यारा सा देखिए आपको देखकर ही पता चल रहा होगा बेसन में जो कलर आ चुका है। तो अब हमने इसको और रोस्ट नहीं करना, बस गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। और ये वाला जो हमने बेसन भून कर रखा हुआ है ना, इसको अभी आपने एक दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। तो अभी हमने देखिए बेसन को एक दूसरे खुले बर्तन में निकाल लिया और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। अभी ये काफ़ी गर्म है ना, तो जब ये हल्का सा गर्म रह जाएगा और आपको लगेगा हाथों से आप इसको छू सकते हो, तो ये देखिए एक बार ना आपने इसको ऐसे अच्छी तरह से मिला देना है।
और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप देसी खांड, जिसको बूरा भी बोला जाता है। और ये आपको देसी खांड है ना बहुत ईजिली करियाना स्टोर पर मिल जाएगी। अगर आपके पास ये नहीं है ना, फिर आप इसकी जगह पे जो घर में नॉर्मल चीनी होती है ना उसको पीस कर वो भी इसमें डाल सकते हैं। और अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा सा आप इसमें चीनी को है जो वो ज़्यादा भी कर सकते हैं। जब आप हल्के से गर्म मिक्सचर में ही इसको बूरा को मिलाओगे ना तो इससे ये देखिए ऐसे आप हाथों से अच्छी तरह से मसलोगे ना इसको, तो इसमें एक जो बाइंडिंग अपने आप ही आने लग जाएगी। बिल्कुल ठंडा नहीं करना आपने इस मिक्सचर को, क्योंकि हम इसको कम घी में बना रहे हैं, तो जैसे ही हल्का सा गर्म रह जाए ना तभी आपने इसमें चीनी मिक्स कर देनी है। और ये देखिए जब आप थोड़ी देर इसको ऐसे हाथों से मसल अच्छी तरह से मसलोगे ना तो इससे बाइंडिंग आने लग जाएगी। मैंने इसमें और घी देखिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया। और ये देखिए laddu बहुत ही ईजिली बाइंड हो रहे हैं और मैं इतने एक साइज़ के इसके जो laddu बना रही हूँ। तो ये हमने जो इसका देखिए एक laddu बना लिया है। इसी तरह से हम बाकी सारे laddu भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको laddu बांधने में प्रॉब्लम लगे ना, मिक्सचर सूखा लगे, फिर आपने थोड़ा सा देसी घी गर्म करके इसमें डाल लेना है। इसी तरह से हमने देखिए जो बाकी सारे laddu हैं वो भी बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो मैंने जो बाकी laddu हैं वो सारे बना लिए हैं। और ये देखिए बिना मावा बिना चाशनी के बहुत ही टेस्टी laddu बनकर तैयार हुए हैं और तोड़कर टेक्सचर दिखाती हूँ। देखिए मार्केट से ना कहीं ज़्यादा बढ़िया laddu हैं जो आप बहुत ही ईजिली घर पर बना सकते हैं। तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और इन लड्डुओं को आप 15 से 20 दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।